दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि हमारे DDFIDs के सेटा बॉक्स के अंदर हम भारत 24 वीजन जो चैनल है उसको किस तरीके से एड़ कर सकते हैं तो इसकी सिंपल और सही जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूँ तो चलिए मैं सबस्क्राइब आपको बता देता हूँ तो एंटेना सेटिंग में सबसे उपर जो सेटलाइट है वो सेटलाइट करके रखना है आपको DDFIDs वाला LNP Power को ओन करके रखना होगा LN Frequency के अंदर यूनिवर्सल LN Frequency 9750-10600 वाले स्लेट करना होगा और इस इक्विशी को ओफ करना होगा TP को दोस्तों यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है यहाँ पर हम TP लिस्ट के अंदर जाकर के TP एड़ करेंगे उसके बार में स्टार साच के अंदर आप सेटलाइट या फिर ब्लाइंड इसके रोटो या फिर आप सूपर ब्लाइंड इसके वेंसे कुछ भी कर सकते हैं और सेटरवक्स के अंदर फिक्वेंसी एड करने के लिए यहाँ पर गृन क्लर का बटन दिया गया जैसे में इसे और ब्लू कलर का बटन दबाना तो यह संटा बटन हो जाएगगी चलिए हमने frequency पहले से एड़ कर रखी है अब दोस्तों frequency के उपर channel हमें scan करना है तो channel scan करने के लिए simply मेरे remote के अंदर यहाँ पर blue color का बटन दिया गया है जैसे मैं यहाँ पर blue color का बटन दबाता हूं तो मेरे यहाँ पर setup गुल जाता है तो यहाँ पर FTA only go yes करेंगे TV रीडियो के अंदर हम यहाँ पर TV करेंगे और search पर आएंगे remote का बटन दबाएंगे तो यह channel हमारे setup box के अंदर यहाँ पर add हो जाएगा देख सकते हैं यहाँ पर 15 नमबर पर भारत 24 विजन यहाँ पर चैनल एड़ हो चुका है तो अगर आप इस चैनल को एड़ करना चाहते हैं तो आपके पास सबसे पहले तो HD setup box होना चाहिए और फिर आप जो मैंने तरीका बताया है उसका आप follow कीजिए और चैनल को एड़ कर लीजिए तो आसा करते ह यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लायक कीजएगा चैनल को सब्सक्राईब कीजएगा ताकि मेरे आने वाले आगे के वीडियोस आपको मिलते रहें